ठरकी हैवासी हब्बी। प्लीज ज्यादा से ज्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट जरूर करें, बुक को रेटिंग भी जरूर दें।
शाम हो चुकी थी, महल जगमग रहा था, गेस्ट आने शुरू हो चुके थे। सौम्या और कार्मिक को रेडी करने के लिए मुंबई से सेलिब्रिटी मेकअप आर्टिस्ट आए थे। वही सगाई का थम था। सौम्या और कार्मिक के अलावा सब लोग एक कलर के कपड़े पहनेंगे। सभी आदमी क्रीम कलर की शेरवानी और औरतें डार्क ग्रीन लहंगे। वही रघुवेंद्र जी और वैदेही जी के रूम में रघुवेंद्र जी रेडी हो चुके थे।
और वो आज भी बहुत हैंडसम लगते थे। रघुवेंद्र जी विक्रांत के बड़े भाई लगते थे। विक्रांत के इतने हैंडसम और चार्मिंग होने का राज उसके मोम डैड की खूबसूरत ही थी। वैदेही जी ड्रेसिंग टेबल की चेयर पर बैठी थी और शर्म रही थी। वैदेही जी रघुवेंद्र जी से शर्माते हुए बोली, महाराज हम खुद ज्वेलरी पहनी लेंगे। रघुवेंद्र जी वैदेही जी के होठों पर लाइट किस करके अपनी रौबदार आवाज में बोले, आज हम बहुत खुश हैं और हमारा मन आपको सजाने का कर रहा है, तो आप चुप होकर बैठिए।
वैदेही जी रघुवेंद्र जी को छेड़ते हुए बोली, महाराज आपको पता है,
मेरी एक फ्रेंड आपको देखकर बोली, वैदेही ये हैंडसम कौन है? रघुवेंद्र जी मजाक को आगे ले जाते हुए बोले, तो आपको अपनी सहेली को हमारा नंबर दे देना चाहिए था। वैदेही जी रघुवेंद्र जी को मुस्कुराते हुए देखकर बोली, महाराज आज भी आपका ये मस्त मौलापान नहीं गया। रघुवेंद्र जी वैदेही जी नोच पर पिच करके बोले, महारानी आपको हमारी यही तो बात अच्छी लगती है, तो हम इससे कैसे बदल सकते हैं, और वैसे भी हमारा ये साइड बस हमारे परिवार के लिए है। वैदेही जी रघुवेंद्र जी का हाथ पकड़कर उनकी आंखों में देखकर प्यार से बोली, महाराज हमारी जिंदगी में आने के लिए thank you और हमें इतने प्यार बच्चे देने के लिए thanks. Raghuvendra जी वैदेही के माथे पर किस करके बोले, ये तो हमें आपसे बोलना चाहिए।
बिल्लू जो ड्रेसिंग टेबल के ऊपर बैठा था, वो अपने पापा मम्मी को रोमांस करते हुए देखकर मुस्कुरा रहा था। रूम का डोर खुला था। मेनका छुपकर रघुवेंद्र जी और वैदेही जी को देख रही थी। मेनका मुंह बनाकर बोली, मैंने इन अपने हस्बैंड को को तीन बेटे दिए, फिर भी मुझे प्यार नहीं करते। यहाँ वैदेही बस दो बेटे और दो बेटियां दी।
फिर भी दामाद बाबू वैदेही को इतना प्यार करते हैं। काश वैदेही जी की जगह दामाद बाबू की शादी मुझसे हो जाती तो मेरे तो किस्मत ही खुल जाती। इतना प्यार करने वाला पति और इस महल की महारानी मैं होती। वही मेनका के पीछे खड़े मधु और उर्वशी जो किसी काम से वैदेही जी से मिलने आए थी, वो ये सब सुन लेती हैं। मधु धीमी आवाज में उर्वशी से बोली, ये मेनका मामी की नजर तो रघुवेंद्र अंकल पर है। उर्वशी स्माइल करते हुए बोली, डेनिस जी बताते हैं आज भी उन पर लड़कियां मारती हैं, फिर मेनका मामी क्या चीज है। मधु अपना मोबाइल अपने हाथ में घूमते हुए बोली, वैसे मैंने जो मेनका मामी का इकबाल बोल बच्चन नानी जी को दिखा दूं। उर्वशी मधु को घूरते हुए बोली, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगी।
कभी कभी इंसान ऐसे ही ऐसी बातें बोल देता है। अगर ये वीडियो तुमने नानी जी को दिखा दी तो खामोखा तमाशा हो जाएगा। अंशा के दोस्त उससे काम थोड़ी थे। मधु और विकी भी अंशा की तरह ही मस्ती खोल दे। मधु उर्वशी से बोली, प्लीज ना दी, मेनका मामी की दिल की बात नानी जी को दिखने दो ना। उर्वशी मधु को घूरते हुए बोली, तुम भी अंशु और विकी से काम नहीं हो, तुम अपने इस शैतानी आइडिया को अपने पास रखो। मेनका मटकते हुए वहां से चली जाती है।
वही दूसरी तरफ विक्रांत अपने रूम का डोर खोलकर अंदर जाता है तो रूम की लाइट ऑफ देखता है। विक्रांत लाइट ऑन करता है तो बेड पर ब्लैंकेट ओढ़कर अंशा और बच्चों को सोते हुए देखता है। विक्रांत अंशा और बच्चों को इस वक्त सोते देख अपने मन में बोला, शैतानों की टोली इतनी शांति से हो रही है।
कुछ तो गड़बड़ है। विक्रांत बेड के पास आकर अंशा से कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट वेकअप। विक्रांत की एक आवाज सुनकर आलू की आंखें खुल जाती हैं और वो विक्रांत को देखकर हाथ ऊपर करके गोदी लेने को बोलती है। विक्रांत आलू को गोद में लेता है। आलू विक्रांत को देखकर बोली, डैडी आप कहाँ थे? मम्मा ने हम जब को कल के छुला दिया था। आलू की बात देखकर विक्रांत के एक्सप्रेशन डार्क हो जाते हैं। विक्रांत आलू से कोल्ड वॉइस में पूछता है, मम्मा ने तुम्हें कहाँ मार?
आलू अपने बॉम्ब पर हाथ रखकर बोली, मम्मा ने हम जब के बॉम्ब लाल कर दिए। मम्मा ने तो मैजिकल डैडी बेयर के भी बॉम्ब पर माला। मैजिकल डैडी बेयर छोमू की छगाई में जाने के लिए तिल्ला लहा था तो मम्मा ने ईच के बॉम्ब पर मारकर ईच को भी छूला दिया। विक्रांत आलू की बात सुनकर उसको अपने सीने से लगकर बोलता है।
फिर विक्रांत दहाड़ते हुए अंशा का नाम पुकारता है। अंशा हड़बड़ा कर उठ जाती है और अपनी हरी आंखों से विक्रांत को गुस्से में खड़ा देखती है। अंशा आलू को विक्रांत की गोद में देकर अपने मन में बोली, इस लड़की ने विक्रांत सर को एक की दो लगाई होगी। तभी विक्रांत सर गुस्से में लाल पीले हो रखे हैं। विक्रांत सर निगाहों से अंशा को घूरते हुए कोल्ड वॉइस में बोला, हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई बच्चों पर हाथ उठाने की, और तुमने वंश के ऊपर भी हाथ साफ कर दिया।
विक्रांत की तेज आवाज सुनकर मुंह बनाकर बोली, मैंने किसको नहीं पीटा है।
ये छोटा भालू झूठ बोल रही है, मैंने तो बस इन सबको डांट कर सुला दिया क्योंकि ये सब सगाई में जाने के लिए तैयार होने की बात कर रहे थे। विक्रांत अंशा की बात सुनकर गुस्से में दांत भींच कर बोला, sweetheart don't make me angry. Ansha mango के चेहरे पर ब्लैंकेट ढक कर बोली, मैं आपको कुछ नहीं बोल रही, आपने ही दोपहर को कहा था कि मैं आपके परिवार के मामलों से दूर रहूं, तो मैं दूर हूं। सौम्या आपकी बहन है, तो आप ही उसकी सगाई में जाने, मैं और मेरे बच्चे सगाई में नहीं जाएंगे।
अंशा की बात सुनकर आलू रोने लगती है और रोते हुए विक्रांत से बोली, ए
डैडी मैं भी छोमू की छगाई में जाऊंगा। ए। विक्रांत आलू के आंसू पहुंचकर कोल्ड वॉइस में बोला, मेरा बच्चा अपनी सोमू की एंगेजमेंट में जरूर जाएगा। विक्रांत अंशा को ऑर्डर देने वाली टोन में बोला, मिसेज ओबरॉय अब अपनी ये नौटंकी बंद करो।
और जाकर रेडी जाओ। अंशा बेड से खड़ी होकर बोली, मिस्टर ओबरॉय, मैं आपकी बात नहीं मानने वाली, तो आप मेरे ऊपर टाइम वेस्ट मत कीजिए। विक्रांत अंशा को एक नजर देख कोल्ड वॉइस में बोला, तुम सोमू की एंगेजमेंट में नहीं जाना, तुम्हारी मर्जी पर मेरे बच्चे जरूर जाएंगे। अंशा अपनी कमर पर हाथ रखकर बोली, नहीं जाएंगे।
विक्रांत आलू को गोद से उतर कर बोला, आलू बाबू आप बेबीज को जगाओ, तुम्हारी मम्मा को देखता हूँ। आलू बेबीज को जगाने लगती हैं। वही अंशा विक्रांत को घूरते हुए कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट जिद मत करो। अंशा विक्रांत की बात सुनकर बोली, आपको शायद पता नहीं है।
अंशा शर्मा आपकी दोनों नाक चिड़ी राजकुमारियों से ज्यादा जिद हैं, आप तो फिर भी आलू को समझा बूझकर अपनी बात मानवा लेते हो, पर मेरे बारे में जाकर शोभित की मोम डैड से पूछना। मेरी मोम छुट्टी वाले दिन मेरे पीछे खाने की प्लेट लेकर भागती थी, पर मजाल है कि वो मुझे मानकर घर का खाना खिला दे। अरे ये आलू तो मेरे सामने कुछ भी जिद नहीं है। मैंने तो अपने नानू तृप्ति के डैड सोने की चेन जिद करके एक गरीब को दिलवा दी थी। मेरे बचपन के किस्से सुनकर आपको अपनी बेटियां मासूम लगेगी। फिर अंशा विक्रांत को देखकर मुस्कुराते हुए बोली, वैसे हब्बी मैंने आपको भी तो अपने पीछे कितना घूमया है, आप मुझे खुद से शादी करने के लिए मजबूर नहीं कर पाए, आपको लास्ट में धोखे मेरे डैड के नाम का सहारा लेना पड़ा, तो जाकर मैं आपके काबू में आई थी। अंशा की बातें सुनकर विक्रांत के माथे की नसें तन जाती हैं। विक्रांत अंशा की तरफ गुस्से में बढ़ने लगता है। अंशा के होठों पर जो स्माइल दी वो गायब हो जाती है। अंशा कांपती आवाज में बोली, हाँ हाँ हब्बिया आप। अंशा दीवार से अपने आप सट जाती हैं। विक्रांत अंशा के दोनों तरफ हाथ रखकर कोल्ड वॉइस में बोला, अंशा शर्मा हम एंगेजमेंट में जाने के लिए बाद में रेडी हो गए, आज मैं तुम्हें अच्छे से हमारी शादी की सच्चाई बताता हूँ। अंशा को आज तक पता ही नहीं था उन शादी करवाने के लिए परिवार ने जो झूठ बोले थे उसमें विक्रांत परिवार के साथ नहीं मिला हुआ था।
विक्रांत अंशा की आंखों में देखकर बोला, मेरे परिवार को नहीं पता था मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं एंगेजमेंट करके बैठा हूँ। मेरे परिवार को तुम्हारे बारे में बिल्कुल भी नहीं पता था और ना ही मैंने उन्हें कुछ बताया था। वेद प्रताप जी ने मोम डैड को बताया था। जिस तलवार से वेयरवुल्फों को मारा जा सकता है वो बस तुम ला सकती हो, तो इसलिए उन्हें तुम्हें ढूंढ और तुमसे झूठ बोलकर शादी के लिए मान लिया और फिर मुझे झूठ बोलकर बुलाया और मुझे तुम्हारी फोटो देखकर बोला तुम मेरी होने वाली दुल्हन हो। जब मेरा शिकार खुद मेरे हाथों मारने आ गया तो मैं कुछ क्यों बोलता। विक्रांत अंशा को शादी की सारी सच्चाई बताता है।
उसके बाद विक्रांत अंशा के कान के करीब अपने होंठ ले जाकर बड़ी खतरनाक आवाज में बोला, तुम्हें मेरे परिवार को thanks बोलना चाहिए, उन्होंने रीति रिवाजों से तुम्हारी मेरे साथ शादी करवा दी और उसके बाद आलू पैदा हुए, वरना तुम्हारे भागने के बाद मैंने सोच लिया था पहले बेबी पैदा होगा उसके बाद मन हुआ तो शादी करूंगा, वरना अगल बेबी प्लान कर लूंगा, तो मुझे मत छेड़ो, तुम मेरे गुस्से को अफोर्ड नहीं कर सकती।
अंशा विक्रांत की बात सुनकर मुंह बनाकर बोली, तो आपसे किसने कहा था?
मुझसे शादी करने के लिए? अगर आप मुझसे शादी नहीं भी करते तो भी मैं आपकी फैमिली की हेल्प कर देती, और thank you मुझे अपने गंदे इरादे बताने के लिए। अंशा विक्रांत की बात सुनकर और नाराज हो गई थी। अंशा अपना चेहरा दूसरी तरफ करके बोली, आपने मुझसे कभी सच्चा प्यार किया ही नहीं, आपको तो बस एक मासूम लड़की चाहिए थी अपनी फैमिली आगे बढ़ने के लिए। आप अगर मुझसे सच्चा प्यार करते तो मुझे डेट पर लेकर जाते, डिस्को लेकर जाते, पर नहीं, आप मुझे बस बेड पर लेकर जाते हो। ठरकी है वासी हब्बी। विक्रांत गुस्से में अंशा के होठों पर अपने होंठ रख कर बाइट करने लगता है और अपनी बॉडी का वेट अंशा पर ही डाल देता है। आलू ये सब देखकर बेबी से बोली, डैडी मम्मा के छात अच्छा कर रहे हैं, मम्मा ने मेले को कांट डांट कल छुलाया था ना, अब मेले डैडी बदला लेंगे। फिर क्या था, आलू विक्रांत को चेयर करने लगती है, daddy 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 come on daddy, मम्मा को धूल चटा दो। वंश भी उठ चुका था। वो विक्रांत और अंशा को देखकर अपनी बेबी भाषा में बोला, आ।
ऊ, अरे डैडी मेरी बच्ची जैसी मम्मा पर ये क्या अनर्थ ढा रहे हो? मेरी मम्मा को कुछ हो गया तो मैं तो भूखा मार जाऊंगा। अरे कोई सैंड से डैडी को मेरी खरगोश जैसी मम्मा से दूर करेगा। तभी वंश सैंडी को देखता है।
तो विक्रांत के सिर पर जाकर बैठ गई थी थे देखने के लिए आखिर डैडी उसकी क्यूट मम्मा के साथ क्या कर रहे हैं। सैंडी पहले ऐसी ही करती थी। वो जब विक्रांत ने अंशा साथ रहना शुरू किया था तो किस करते टाइम सैंडी विक्रांत के सिर पर आकर बैठ जाती थी और विक्रांत को अंशा को किस करते हुए देखती थी। तभी विक्रांत ने उन्हें समझाया था, मम्मा डैडी के किस करने पर बेबी आंखें बंद कर लेते हैं, पर अभी भी सैंडी ऐसी हरकत कभी कभी कर लेती थी।
वंश अपने मन में बोला, इस सैंडी को बहुत पंचायत सूझी है मम्मा को बचाने की, जहां ये लाइव शो देख रही है। अरे पेप्सी मैंगो तुम दोनों ही मम्मा को डैडी से बच कर ले आओ, मेरा फीडिंग का टाइम भी हो गया है। तीस मिनट बाद विक्रांत अंशा को छोड़ता है। अंशा गहरी गहरी सांसें लेते हुए विक्रांत को अपनी आंसू भरी आंखों से देखते हुए बोली, आपको बस मेरी एक बात मानकर इस झगड़े को खत्म करना था, पर नहीं, आप ऐसे नहीं करोगे। विक्रांत अंशा के सूजे हुए होठों पर अपनी उंगली से टच करके कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट तुमने जो मांग है वो तुम्हें नहीं मिल सकता। अंकिता को मैं नहीं छोड़ सकता, वो भी अपने माँ बाप और भाई की तरह बन चुकी है, और अब तुम इस बारे में कोई बात नहीं करोगे। अब चुपचाप जाकर शावर लेकर रेडी हो जाओ। अंशा अपनी आंखों के आंसू पोंछकर रोंदू आवाज में बोली, आपसे शादी करके मेरी लाइफ बर्बाद हो गई। अंशा गुस्से में आलू को गोद में उठाकर बाथरूम में ले जाती है। विक्रांत बेबी से उसने रूम में जाकर अपनी अपनी नैनी से तैयार होने को बोलता है। विक्रांत सैंडी को अपने सिर से नीचे उतर कर बोला, प्रिंसेस अगली बार अगर ये हरकत की तो जैकी के घर जाना बंद हो जाएगा। सैंडी अपनी भाषा में सॉरी डैडी बोलकर मैंगो की पीठ पर बैठ जाती हैं और बेबी रूम से निकल जाते हैं। जब 557 कार्मिक और सौम्या की सगाई। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट जरूर करें, बुक को रेटिंग भी जरूर दें। अंशा आलू को रेडी कर रही थी। अंशा ने आलू को डार्क ग्रीन कलर का लहंगा पहना दिया।
और आलू के लंबे बालों का बन बनाकर उसको पल मोती से सजाया था।
अंशा को को रेडी करके वंश को रेडी करने लगती है। विक्रांत ने वंश के लिए एक स्पेशल सॉफ्ट फैब्रिक से शेरवानी बनाई थी, जिससे वंश को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अंशा वंश को रेडी कर रही थी। वंश अंशा को देखकर अपने मन में बोला, थैंक्स गॉड मम्मा ठीक है, मुझे तो लगा था डैडी मेरी क्यूट मम्मा को खा जाएंगे। वंश अंशा को देखकर स्माइल करा था। अंशा वंश के पैरों में काला टीका लगती हुए उसको समझती है, बेबी तुम फंक्शन में जाकर बिल्कुल भी शैतानी मत करना, वरना सब तुम्हें नजर लगा देंगे।
अंशा जहां वंश को समझ रही थी वो लोग के सामने अपनी क्यूट हरकतें ना करें, वही आलू अपने क्यूट डांस की प्रैक्टिस कर रही थी। अंशा आलू का सुपारा क्यूट डांस देखकर अपने माथे पर हाथ रखकर बोली, इस छोटे भालू का मैं क्या करूं?
इसको मैंने समझाया था ये अपनी क्यूट हरकतें फंक्शन में दिखाए। अंशा आलू से बोली, आलू बाबू मैंने आपसे क्या बोला था, आप मेरे डांस परफॉर्मेंस में मेरे पीछे खड़ी होकर बेबीज के साथ डांस करना, अगल से आपका कोई डांस परफॉर्मेंस नहीं होगा। आलू अंशा की बात सुनकर उसको घूरते हुए बोली, आपके पीछे खेले हैं कल डांस मैं करूँगा तो मेले को कौन देखेगा, तो मैं अगल छे डांस करूँगा।
अंशा आलू को घूरते हुए बोली, नो वे, तुम मेरे साथ मेरे पीछे खड़े होकर डांस करोगी। आलू अंशा की बात सुनकर बोली, आलू ओबाए किसी की बात नहीं मानता। आलू अपने डैडी की तरह अपनी अपने मन की मर्जी करती है। अंशा आलू की बात सुनकर मुंह बनाकर बोली, अब तुम भी मेरी बात नहीं मानोगी। आलू अंशा को जीभ चिढ़ाते हुए रूम से भाग जाती है।
अंशा आलू की इस हरकत पर मुंह फूल बोली, ये लड़की बिल्कुल अपने डैडी पर गई है। घमड़ी। अंशा वंश को रेडी करके फीडिंग करवा देती है और फिर वंश को पालने में लेटा कर चेंजिंग रूम में चेंज करने चली जाती है। कुछ देर बाद अंशा डार्क ग्रीन कलर का हावी सा लहंगा पहनकर बाहर आती है। अंशा के लहंगे में गोल्ड का वॉक हो रखा था। अंशा के लहंगे का दुपट्टा नेट का था। अंशा ड्रेसिंग टेबल की चेयर पर बैठी कर अपने बाल बांध रही थी। तभी बाथरूम का डोर खुलता है। अंशा की नज़र बाथरूम की तरफ जाती है।
विक्रांत कमर पर टावल लैपट कर बाथरूम से बाहर आ रहा था। अंशा विक्रांत से अब भी नाराज थी, इसलिए अंशा अपना चेहरा दूसरी तरफ करके विक्रांत से बोली, मिस्टर ओबरॉय आपकी बहन की सगाई है।
आपकी नहीं तो ओवर रेडी होने की जरूरत नहीं है। अंशा की बात सुनकर विक्रांत की आईब्रो तन जाती है। विक्रांत अंशा के पास उसके कान में अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट तुम अपने फिक्र करो, अगर मैंने तुम्हें किसी भी पराये मर्द के साथ बात करते हुए देख लिया तो तुम्हारी खैर नहीं। विक्रांत की बात सुनकर अंशा घबरा जाती है और विक्रांत का चेहरा देखकर घबराए आवाज में बोली, हब्बे आप मुझे धमकी दे रहे हैं।
विक्रांत अंशा की चिन पकड़कर कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट शुरुआत किसने की, अब जल्दी से रेडी हो जाओ। विक्रांत की नज़र अंशा के सूजे हुए होठों पर पड़ती है तो वो डेविल स्माइल करते हुए अंशा से बोला, स्वीट हार्ट वैसे मेरे किस कैसा लगा?
अंशा विक्रांत की बात सुनकर मुंह बनाकर बोली, मुझे बहुत बुरा लगा, अब आप मुझे रेडी होने दीजिए, मैं जयपुर की होने वाली महारानी हूँ, मेरा अच्छे से तैयार होना जरूरी है। विक्रांत अंशा की बात सुनकर उसकी खुली पीठ पर अपनी उंगलियों को सेक्सुअल वे में घूमते हुए डीप वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट महारानी तो तुम मेरे दिल की भी हो। अंशा विक्रांत की बात सुनकर शर्म जाती है। फिर विक्रांत अंशा को ज्वेलरी पहनता है और अंशा के बालों का बन बनाकर उसको डेकोरेट करता है।
विक्रांत की के खुद को रेडी करने से बहुत शर्म रही थी। विक्रांत अंशा को खड़ा करता है और ड्रेसिंग टेबल से कमरबंद उठकर अंशा की कमर पर पहनकर डीप वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट आज रात फेन हो जाए। अंशा ना में सिर हिलाती है।
विक्रांत अंशा के कमर बंद में अपनी उंगली उलझाकर मदहोश निगाहों से अंशा की आंखों में देखते हुए बोला, स्वीट हार्ट तुम मुझे आज रो नहीं पाओगी, कितने महीने बीत चुके हैं, मैंने तुम्हें महसूस नहीं किया, आज मैं तुम्हें अपना बनाकर ही रहूंगा। अंशा विक्रांत की बात सुनकर घबराए आवाज में बोली, हब्बी आप बहुत वाइल्ड हो जाते हैं, बहुत पेन होता है। विक्रांत अंशा के होठों के करीब आकर बोला, बिना पेन वाला लव कभी लव नहीं कहलाता।
फिर विक्रांत अंशा की रेडी होने में मदद करके चेंज रूम में चेंज करने चला जाता है। अंशा चेंज रूम के डोर को देख खुद से बोली, अंशा तुझे विक्रांत सर से डर क्यों लग रहा है?
हम तो कितनी बार करीब आ चुके हैं और हमारे दो नमूने भी हैं, फिर भी क्यों आज मुझे विक्रांत सर से बिल्कुल पहले की तरह डर लग रहा है? क्या इतने दिन विक्रांत सर के करीब न आने से वही शर्म और घबराहट मेरे अंदर आ गई है? अंशा अपनी कही हुई बात पर विचार करके अपने माथे पर हाथ रखकर बोली, अरे यार मेरे जिंदगी में जब देखो कोई ना कोई नौटंकी लगी रहती है, मैं अपने ही बच्चों के डैडी के करीब जाने से घबरा रही हूँ। अंशा तू पागल हो गई है।
वही एंगेजमेंट सेरेमनी महल के विशाल गार्डन में थी। गार्डन को लाइट और फूलों से बहुत ही खूबसूरत तरीके से सजाया हुआ था।
सभी गेस्ट और कार्मिक गार्डन में मौजूद था। कार्मिक ने गोल्डन शेरवानी पहनी थी। आलू, डैनियल और बेबीज कार्मिक के थे। आलू और डैनियल ने कार्मिक का एक एक हाथ पकड़ खड़े थे। डैनियल कार्मिक से बोला, फूफा जी मैं और आलू डांस परफॉर्मेंस करेंगे। कार्मिक मुस्कुराते हुए बोला, वाओ मैं तो बहुत लकी हूँ, दुनिया के दो सबसे क्यूट बच्चे मेरी एंगेजमेंट पार्टी में डांस करेंगे। आलू कार्मिक की बात सुनकर क्यूट तरीके से स्माइल करते हुए बोली, फूफा जी मैं पांडा डांस भी करूंगा और गाना भी गाऊंगा।
कार्मिक आलू की बात सुनकर बोला, मैंने सुना है तुम्हारी आवाज़ तुम्हारी मम्मा की तरह मीठी है। आलू हाँ में सिर हिलाती है। तभी वहाँ अंगद और वियोम आते हैं। अंगद आलू और डैनियल को देखकर मुस्कुराते हुए बोला, वाओ तुम दोनों तो बहुत प्यार लग रहे हो। आलू और डैनियल अपनी तारीफ सुनकर वहां से शर्म कर भाग जाते हैं। अंगद मुस्कुराते हुए कार्मिक से बोला, यार अब तो बस मुझे उस दिन का इंतजार है, जब ऐश मुझे आकर बताए मैं पापा बनने वाला हूँ। वियोम अंगद के कंधे पर हाथ रखकर मुस्कुराते हुए बोला, तुम जब दो साल बाद सिंगापुर से लौटो तो तुम दो से तीन होकर लौटना। कार्मिक वियोम को घूरते हुए बोला, मैंने तुम्हारे जैसा एक्स बॉयफ्रेंड किस लड़की का नहीं देखा। वियोम मुस्कुराते हुए बोला, प्रोफेसर बॉयफ्रेंड तो मैं ऐश का बाद में बना था, पहले तो उसका दोस्त ही था। ऐश उन तीनों के पास आती है और मुंह बनाकर बोली, यार मजा नहीं आ रहा, हम लड़के वाले बस तीन ही लोग हैं, सक्सेना अंकल भी अपनी फैमिली के साथ नहीं आए। अंगद ऐश की बात सुनकर बोला, तुम्हें क्या लड़का और लड़की वालों के बीच जंग करवानी है?
कि तुम्हें हमारी टीम में लोग काम लग रहे हैं। ऐश वहां से गुजर रहे विकी और मधु को रोक कर बोली, तुम दोनों प्रोफेसर की स्टूडेंट्स रहा चुके हैं। विकी हाँ में सिर हिलाता है तो ऐश मुस्कुराते हुए बोली, फिर तो तुम दोनों लड़के वाले हुए। विकी अपने पेट पर हाथ फेर कर बोला, हमें तो नाचने और खाने से मतलब है, तो हमें किसी भी टीम में शामिल कर दो, हमें कोई तकलीफ नहीं है।
मधु कुछ सोच कर बोली, इस हिसाब से अंशा भी लड़के वालों की तरफ से होनी चाहिए, वो भी तो प्रोफेसर की स्टूडेंट थी। वियोम मधु की बात सुनकर बोला, भाई लोगों अंशा को अपने किसी काम में मत घसीटो।
अंशा को कुछ हुआ तो मिस्टर ओबरॉय अपना डेंजरस रूप में आकर हम सबके शरीर में पीतल गोलियां भर देंगे, तुम सबको याद है ना? कार्मिक व्योम को घूरते हुए बोला, अपनी बकवास बंद करो। तभी बिल्लू शोभित की गोद में चिढ़कर कार्मिक के पास आता है। शोभित कार्मिक को बिल्लू से मिलवाते हुए बोला, कार्मिक इनसे मिलो, ये हाँ इस घर के छोटे राजकुमार और तुम्हारे छोटे साले, ये अपनी दोनों बहनों के दिल के बहुत करीब हैं और ये बात से बात करने आए हैं।
कार्मिक बिल्लू को अपनी गोद में लेकर मुस्कुराते हुए बोला, साले साहब आपके अगर कोई सवाल हो तो मुझे कर सकते हैं। बिल्लू अपनी भाषा में बोला, म्याऊं म्याऊं म्याऊं, मेरी सोमू का ध्यान रखना। अर्पिता वहां आ जाती है
और बिल्लू की बात समझकर कार्मिक से बोली, कार्मिक मेरा बेबी ब्रदर बोल रहा है, तुम सोमू का ध्यान रखना। कार्मिक बिल्लू के माथे पर किस करके बोला, तुम बहुत क्यूट हो, मेरा मन तो तुम्हें दहेज में मांगने का कर रहा है। कार्मिक की बात सुनकर बिल्लू की गोद से जंप करके वहां से भाग जाता है। अर्पिता बिल्लू की हरकत पर हंसते हुए कार्मिक से बोली, तुम्हें पता है बिल्लू और सोमू की कभी नहीं बनती, दोनों हमेशा झगड़ते रहते हैं।
वहीं दूसरी तरफ विक्रांत और अंशा रेडी होकर वंश के साथ पार्टी में आते हैं। विक्रांत और अंशा एक साथ बहुत प्यारे लग रहे थे। पार्टी में मौजूद सभी लड़के अंशा को देखकर उससे अपनी आंखें नहीं फेर पा रहा था और पार्टी में लड़कियों का विक्रांत को देखकर यही हाल था। डेनिस विक्रांत के पास आकर बोला, भाई क्या बात है, दो बच्चों के बाप होकर भी तुम कितने हैंडसम और चार्मिंग लग रहे हो।
लड़कियां तुम्हारे बारे में ही बात कर रही हैं। अंशा डेनिस की बात सुनकर बोली, कौन है वो लड़कियां, मुझे बताओ, अभी उसकी आप खड़ी करती हूँ। विक्रांत अंशा के गाल खींचकर कोल्ड वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट डेनिस मजा कर रहा है। अंशा वंश को विक्रांत की गोद में देकर बोली, ये लीजिए अपनी निशानी को, जो दुनिया को बताएगी कि आप शादीशुदा हो। अंशा वंश को विक्रांत को सौंपकर वहां से चली जाती है।
अंशा कार्मिक के पास पहुंचती है। एश अंशा से पूछती है, अंशा तुम किसी टीम में हो? अंशा एटीट्यूड में बोली, ओकोज मैं लड़के की साइड हूँ। कुछ देर बाद उर्वशी और अर्पिता मेनका मामी के साथ मिलकर सौम्या को लेकर आती हैं।
सौम्या ने भी गोल्डन लहंगा पहन हुआ था और बालों का बन बनाया हुआ था, जिसमें गुलाब के फूल लगे हुए थे। सौम्या बहुत प्यारी लग रही थी। फिर सौम्या और कार्मिक स्टेज पर आते हैं। वेद प्रताप जी दोनों को अंगूठी देते हैं और एक दूसरे को पहनने को बोलते हैं। कार्मिक सौम्या को सगाई की अंगूठी पहने कर उसके हाथ पर किस करता है। सौम्या शर्म से कर पलके झपका लेती है। फिर सौम्या कार्मिक को सगाई की अंगूठी पहनता है।
सब गेस्ट उनके लिए तालियां बजाने लगते हैं। कार्मिक के सभी स्टूडेंट्स अंशा, एश, विकी, मधु और वियोम हाउटिंग करने लगते हैं। सौम्या और कार्मिक को आशीर्वाद देने के लिए घर के बड़े स्टेज पर आते हैं। कार्मिक रघुवेंद्र जी और वैदेही जी के पैर छूकर आशीर्वाद लेता है। बाकी गेस्ट भी एक एक करके सौम्या और कार्मिक के पास आकर उनको विश करके गिफ्ट देते हैं। मीडिया सगाई को कवर कर रही थी। वही कुछ देर बाद सौम्या और कार्मिक का फोटोशूट होता है।
उसके बाद बच्चों के डांस परफॉर्मेंस होते हैं। अंशा विकी और मधु के साथ डांस करती हैं और इस तरह से जिसका मन था वो सब डांस करते हैं। सब लोग डिनर करने लगते हैं। विक्रांत और डेनिस तो अपने बिजनेस पार्टनर के साथ बात करने में लगे थे। एक बिजनेस पार्टनर वंश को विक्रांत की गोद में देखकर बोला, मिस्टर ओबरॉय आपकी गोद में ओबरॉय इंडस्ट्री का फ्यूचर है। विक्रांत अपने एक्सप्रेस लास्ट फेस के साथ कोल्ड वॉइस में बोला, ओबरॉय इंडस्ट्री का फ्यूचर मेरा बेटा और बेटी दोनों हैं।
वही आलू और डैनियल बेबीज के साथ अकेले ही यहाँ वहाँ घूम रहे थे।
आलू और डैनियल के हाथ में आइसक्रीम का कप था। डैनियल आलू से पूछता है, आलू हम कहाँ जा रहे हैं? आलू अपने माथे पर हाथ मारकर बोली, अले में जब को चिकनी लॉलीपॉप खिलने ले जा रही हैं। वो जब चिकनी लॉलीपॉप के काउंटर पर पहुंचते हैं
तो अंशा को अपने दोस्तों के साथ पहले ही वहाँ मौजूद देखते हैं।
आलू अंशा को घूरते हुए बोली, मम्मा आप मेले को छोड़कर अकेले अकेले का लहे हो। अंशा आलू की तरफ देखकर बोली, अरे नहीं मैं तो तुम्हारे पास आने वाली ही थी। विकी डैनियल को देखकर बोला, बेटा तुम्हारी माँ तुम्हें पागलों की तरह ढूंढ रही है और तुम कहाँ घूम रहे हो?
तुम अभी इतने बड़े नहीं हुए हो कि अकेले घूम। डैनियल विकी की बात सुनकर बोला, मेले को डांटोगे तो मैं नानू से आपकी शिकायत लगा दूंगा। आलू अंशा को देखकर बोली, ओल मैं डैडी छे आपकी शिकायत कर दूंगा।
आप अकेले अकेले खाती घूम रहे हो, आपको मेरी ओल्ड बेबीज की फिक्र नहीं है। अंशा आलू की बात सुनकर मुंह बनाकर बोली, मिस अलिशा ओबरॉय तुम भूल गई हो तो याद दिलावा दूं, मैं तुम्हारी मम्मा है। तभी अंशा के कानों में एक रौबदार आवाज पड़ती है, लड़की मेरी आलू को डांटने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? वो सब साइड में नानी को खड़े देखते हैं। मधु अंशा के कान में बोली, बस नानी की ही कमी थी इस नौटंकी में शामिल होने की। च 558 गायब अंशा।
प्लीज ज्यादा से ज्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट जरूर करें, बुक को रेटिंग भी जरूर दें।
वही रात बारह बजे तक पार्टी खत्म हो गई थी, सब गेस्ट लौट चुके थे, सभी लोग अपने रूम में रेस्ट कर रहे थे। वही विक्रांत रूम में आलू और वंश को लेकर बेड पर लेट था। आलू तो विक्रांत के ऊपर पैर रखकर सो रही थी और वंश विक्रांत के ऊपर लेटकर अपनी मम्मा का वेट कर रहा था। विक्रांत वंश की पीठ सहलाते हुए प्यार से बोला, बेबी तुम्हें ऐसा तो नहीं लगता मैं आलू से ज्यादा प्यार करता हूँ? वंश अपनी बेबी भाषा में बोला, आ।
ऊ हाँ मुझे तो ऐसा लगता है, पर मैं कुछ कर भी तो नहीं सकता, बच्चे जो हूँ। विक्रांत वंश आई सुनकर मुस्कुराते हुए बोला, तुम भी अपनी मम्मा की तरह बड़बड़ करने भी एक्सपर्ट हो, क्यों? वंश अपने डैडी की बात सुनकर अपनी बेबी भाषा में बोला, आ ऊ हूँ डैडी मैं और मम्मा आपकी छोटी भालू से तो काम बड़बड़ करते हैं।
अपने अपनी लाडली को कभी देखा है? विक्रांत वंश को खुद से बातें करते देखकर बड़ा खुश हो रहा था। आंशा ने उसको दो क्यूट से बच्चे दिए थे जो बहुत ही क्यूट थे। आलू भी बचपन से ही शैतान है और अब वंश भी उसके जैसा ही शैतान है। तभी कोई विक्रांत के रूम का कोई डोर नोक करता है। विक्रांत कॉम इन बोलता है तो गजोधर अपने बेटे को गोद में लेकर आता है। विक्रांत भी वंश को लेकर बैठ जाता है। गजोधर अपने बेटे गोलू से बोला, बुड़बक ही हैंडसम आदमी ही हमरे बॉस हैं।
विक्रांत गजोधर को अपनी सर्द निगाहों से देखते हुए कोल्ड वॉइस में बोला, तुम बच्चे को लेकर रात के वक्त क्यों घूम रहे हो? गजोधर विक्रांत की बात सुनकर बोला, बॉस हमरे बुड़बक ने जब से आपको देखा है, जब से ई जिद कर रहा है, ई को पर्सनली आपसे मिलना है। विक्रांत वंश को बेड पर लेटा देता है
और बैट से खड़ा होकर गोलू को अपनी गोद में लेकर रौबदार आवाज में बोला, गोलू बेबी बच्चे इतनी रात तक जागते हैं, अब जाकर सो जाओ। फिर विक्रांत गोलू को गजोधर की गोद में देता है। गजोधर वंश को देखकर बोला, बॉस वंश बाबा तो बिल्कुल आलू बुड़बक के जैसा लग रहा है। विक्रांत गजोधर की बात सुनकर वंश और आलू को देखता है। गजोधर सही बोल रहा था, वंश आलू के जैसे लग रहा था, आलू विक्रांत के जैसे जो लगती थी, और वंश विक्रांत और अंशा दोनों की तरह ही लगता था।
वंश गजोधर की बात सुनकर गुस्सा हो जाता है और अपने हाथ पैर फेंकने लगता है। वंश अपनी बेबी भाषा में बोला, आ ई आए काले कोए, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे डैडी की गोद में इस छोटे सैन को देने की?
उसके ऊपर से तू मुझे इस छोटे भालू की तरह बोल रहा है। अरे काले कोए मैं बाय हूँ, मैं लड़की के जैसा कैसे लग सकता हूँ? मैं तो अपने डैडी की तरह दिखता हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा। सोमू की सगाई में सब नव करके आए थे कि हर कोई मुझे देखकर यही बोल रहा था, मैं इस छोटे भालू के जैसा लग रहा हूँ। एक बार मुझे बड़ा हो जाने दो, फिर सबको बताता हूँ। वंश गुस्से में अपने हाथ पैर चलने लगता है। वही आलू नींद में मम्मा मम्मा करने लगती है। विक्रांत गजोधर से कोल्ड वॉइस बोला, अब जाओ और अंशा मिले तो उसको भेज देना।
वंश जो पहले ही गुस्से में था, वो आलू को नींद मम्मा मम्मा करते देखकर अपने मन में बोला, ये छोटा भालू नींद में भी मम्मा का पीछा नहीं छोड़ती।
ये छोटा भालू मेरी क्यूट मम्मा को पूरा दिन अपने पीछे भागती रहती है। एक बार बड़ा हो जाओ, फिर मैं इसका बताऊँगा, मेरी मम्मा को परेशान करने का नतीजा क्या होता है। वही विक्रांत अंशा के फ़ोन पर फ़ोन कर रहा था। अंशा फ़ोन रिसीव ही नहीं कर रही थी। विक्रांत अपने आप से बोला, इस लड़की को जयपुर आते ही पर लग जाते हैं। इसको लगता है, मोम डैड इसको बचा लेंगे। ये लड़की मुझे अभी अच्छे से जानी नहीं है। मुझे जो चीज़ पसंद आती है, मैं उसे दिल से लगा कर रखता हूँ, और जो चीज़ मुझे पसंद नहीं होती, उससे मिटा देता हूँ।
विक्रांत रंजीत को फोन करके अंशा को ढूँढने को बोलता है। वही विक्रांत के बॉडीगार्ड अंशा को महल में ढूँढने के काम पर लग जाते हैं। वही दूसरी तरफ सौम्या और कार्मिक महल के टेरेस पर थे।
दोनों रेलिंग के पास खड़े होकर आसमान देख रहे थे। सौम्या कार्मिक का हाथ पकड़कर धीमी आवाज़ में बोली, कार्मिक, मुझे यकीन नहीं हो रहा, आज हमारा रिश्ता ऑफिशियल हो चुका है। वही कार्मिक जो चुपचाप सा खड़ा था, सौम्या कार्मिक के चेहरे को देखकर स्माइल करते हुए बोली, क्या हुआ प्रोफेसर कार्मिक सगाई करके खुद को कैद महसूस कर रहे हो? कार्मिक सौम्या की बात सुनकर उसके चेहरे को देखकर सीरियस टोन में बोला, सोमू पता नहीं क्यों कुछ रोज से मुझे मेडिटेशन करते वक्त कुछ ऐसा दिख रहा है, जिसका मतलब है बड़ी
तबाही। सौम्या कार्मिक की बात सुनकर मुस्कुराते हुए बोली, कार्मिक तुम मुझे डर रहे हो?
कार्मिक सीरियस वॉइस में बोला, बस बात रहा हूँ। सौम्या कार्मिक के सामने खड़ी होकर मुस्कुराते हुए बोली, तुम हो ना सब ठीक करने के लिए। फिर सौम्या कार्मिक के होठों पर किस करने लगती हैं। वही दूसरी तरफ़ अगन की बाहों में सो रही एश नींद में कुछ बड़बड़ रही थी। अगद जो अभी जाग हुआ था, वो एश के होठों के पास अपने कान ले जाकर सुनता है। एश क्या बोल रही है? एश नींद में बस एक ही बात बड़बड़ रही थी, तबाही तबाही।
वही वियोम जो इस वक्त मेडिटेशन कर रहा था, उसको भी अपने ध्यान में चारों ओर खून बिखरा हुआ दिख रहा था। वो भी घबरा कर अपनी आंखें खोल लेता है। वियोम सीरियस फेस बनाकर बोला, कुछ अनर्थ होने वाला है, इस बारे में प्रोफेसर से कल सुबह बात करनी पड़ेगी।
विक्रांत जो वंश को गोद में लेकर रूम की बालकनी में खड़ा था, उसका फ़ोन बाजता है। विक्रांत फ़ोन रिसीव करता है तो दूसरी तरफ़ से रंजीत बोला, बॉस महल के सीसीटीवी कैमरे की फुटेज से पता चला है, मैं दो घंटे पहले अपने दोनों दोस्तों के साथ चोरी छुपे महल से बाहर गई है। रंजीत की बात सुनकर विक्रांत की फोन पर पकड़ कस जाती है और वो रंजीत से गुस्से में चिल्लाते हुए बोली, ढूंढो 559 विक्रांत की दूसरी शादी करवा दो।
प्लीज ज्यादा से ज्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट जरूर करें, बुक को रेटिंग भी जरूर दें।
एक हफ़्ता बीत चुका था। महल में सब लोग उदास चेहरा के साथ डाइनिंग टेबल पर बैठे थे। वैदेही जी आलू को अपनी गोद में लेकर बैठी थी और वो आलू को ब्रेकफास्ट करवाने की कोशिश कर रही थी, पर आलू मम्मा चाहिए की रट लगाकर बैठी थी। वो अर्पिता वंश को लेकर बैठी थी और वंश को फीडिंग बोतल से दूध फीडिंग करवा रही थी। वंश की आँखों में भी मोटे मोटे आँसू थे। दोनों बच्चे अपनी क्यूट मम्मा को देखने के लिए तरस गए थे। वैदेही जी आलू को अपने सीने से लगाकर बैड वॉइस में बोली, हमारी खुशियों को किसकी नज़र लगा। नानी मुँह बनाकर वैदेही जी से बोली, वैदेही मुझे तो ऐसा लगता है वो लड़की खुद ही भाग गई है।
शोभित नानी की बात सुनकर कोल्ड वॉइस में बोला, नानी जी आप इतनी सीरियस माहौल में भी ऐसी बात कैसे बोल सकती हैं?
अंशा मेरी दोस्त के साथ बहन भी है, आप जब देखो उसके बारे में उल्टा सीधा बोलती हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है, पर मैं आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ, बस इसलिए कुछ नहीं बोलता। आप आज सुन लीजिए, अंशा कोई उठाई गिरी लड़की नहीं है, वो मेरी बहन है। नानी शोभित की बात सुनकर मुंह बनाकर बोली, तुम्हारी इसी बहन ने तुम्हारे बच्चे को तुमसे छीन लिया। शोभित नानी की बात सुनकर अपनी चेयर से खड़ा होकर बोला, वो उस वक्त अपने होश में नहीं थी, तो उस बात को उठाकर अंशा को विलन बनने की जरूरत नहीं है। शोभित गुस्से में वहां से चला जाता है। अर्पिता नानी को देखकर बोली, नानी आप क्यों अंशा के बारे में बारे बारे गलत बोलती हैं? अंशा ने जो कुछ मेरे साथ किया उस वक्त वो अपने होश में नहीं थी। अंशा ने तो वंश को कोई बार मुझे सौंपना चाह, अंशा बुरी नहीं है। नानी अपनी चेयर से खड़ी होकर वैदेही जी को देखकर बोली, वैदेही ये तो बच्चे हैं, पर तू समझदार है। वो हारी आंखों वाली ने एक बार मदद करने के बदल तुमसे बहुत कुछ छीन लिया, हमारा पीयूष और फिर आपो
का बच्चा और विक्रांत भी उस हारी आंखों वाली के पीछे पागल है, मैं बोल रही हूँ।
संभाल जा कहीं, ये हारी आंखों वाली अपने माँ बाप की तरह तेरे पूरे परिवार को भी ना खा जाएं। नानी की बात सुनकर सौम्या की गोद में बैठ पेप्सी भौंकने लगता है। पेप्सी नानी को धमकी देता है कि अगर वो उसकी मम्मा के बारे में गलत बोलेगी तो वो उनको काट लेगा। मैंगो और सैंडी डोर पर बैठे थे और बाहर की ओर देख रहे थे। बिल्लू उन दोनों के पास आकर बोला, तुम दोनों अब तक भूखे रहोगे, बिग ब्रो बेबी डॉल को ढूंढने गए हैं ना, बेबी डॉल मिल जाएगी। सैंडी रोने लगती है। मैंगो सैंडी के माथे पर किस करके बोला,
सैंडू डैडी मम्मा को ढूंढ कर ले आएंगे, तुम रोई रोई मत करो। सैंडी रोते हुए बोली, मुझे मम्मा की बहुत याद आ रही है, मुझे मम्मा के पास जाना है। अंशा के बिना उसके बच्चों का तो बहुत बुरा हाल था। रघुवेंद्र जी कार्मिक और उसकी टीम के साथ वापस आते हैं। वैदेही जी उन सब के लटके चेहरे देखकर समझ गई थी कि अंशा का कोई सुराग नहीं मिला। कार्मिक अपनी टीम को लेकर अपने रूम में चला जाता है। सौम्या भी उसके पीछे जाती है। कार्मिक अपने रूम में आकर काउच पर आकर बैठ जाता है। बाकी सब भी बेड पर बैठ जाते हैं। ऐश कार्मिक से बोली, प्रोफेसर अंशा कहाँ जा सकती है? उसको हर जगह तो ढूंढ लिया है। कार्मिक अपने माथे पर अपनी उंगली से टप करके बोला, मुझे कुछ बहुत बड़ी साजिश की बू आ रही है। कार्मिक की बात सुनकर वियोम बोला, प्रोफेसर आप कहना क्या चाहते हैं?
कार्मिक गहरी सांस लेकर बोला, अंशा की जान खतरे में है, कोई अंशा को जान से मारना चाहता है। सौम्या डोर पर खड़ी होकर कार्मिक की बात सुन रही थी।
सौम्या अपने मन में बोली, कहीं नानी तो ये सब नहीं कर रही। सौम्या रूम में आकर कार्मिक से बोली, कार्मिक क्या तुम अपनी पावर से अंशा का पता नहीं लगा सकते हो? कार्मिक गहरी सांस लेकर बोला, कोशिश की थी पर कुछ पता नहीं चला। आगत गहरी सांस लेकर सौम्या से बोला, मुझे तो ये तुम्हारी नानी और मामी का काम लगता है। वो दोनों ही अंशा के पीछे हाथ धोकर पड़ी थी और मैंने तो तुम्हारी सगाई वाले दिन सुना भी था, तुम्हारी नानी मेनका मामी से विक्रांत जी के लिए लड़की ढूंढने को बोल रही थी।
सौम्या अंगद की बात सुनकर कुछ नहीं बोलती और चुपचाप वहां से चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ उर्वशी और दादू भी विकी और मधु को लेकर परेशान थे। उर्वशी दादू के रूम में बैठी थी। दादू उर्वशी से बोले, उर्वशी बेटा, मुझे लगता है हमें भी विकी, मधु और अंशा को ढूंढने बाहर जाना चाहिए। अब मुझसे घर में हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठा जा रहा। उर्वशी दादू के हाथ पर हाथ रखकर सेड वॉइस में बोली, दादू विक्रांत जी और डैनिस जी उनको ढूंढ तो रहे हैं ना, आप चिंता मत कीजिए, वो तीनों जल्दी ही मिल जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ एक पुरानी फैक्ट्री में विक्रांत के सामने घुटनों के बल तमन्ना और उसका भाई बैठे थे। विक्रांत तमन्ना के माथे पर गन रखकर कोल्ड वॉइस में बोला, अंशा कहाँ है?
तमन्ना घबराए आवाज में बोली, मुझे नहीं पता। विक्रांत गुस्से में दांत भींच कर बोला, तुम मुझसे शादी करना चाहती थी
और अंशा मेरी जिंदगी में वापस आ गई और तुम अंशा से नफरत करने लगी और उस तंत्रिक को तुमने ही पैसे देकर अंशा को मारने के लिए बोला था ना। तमन्ना विक्रांत की बात सुनकर बोली, विक्रांत तुम मुझ पर ऐसे झूठे इल्जाम नहीं लगा सकते। विक्रांत तमन्ना के भाई के कंधे में गोली मारकर गुस्से में दांत भींचकर बोला, इससे पहले मैं तुम दोनों बहन भाई को तुम्हारे बाप के पास ऊपर पहुंचा दूं, उससे पहले सच बताओ अंशा और उसके दोस्त कहाँ हैं? तमन्ना विक्रांत की बात सुनकर हंसने लगती है। तमन्ना हंसते हुए विक्रांत से बोली, तुम शौक से हमें मार दो, पर तुम्हें कभी नहीं पता चलेगा वो अंशा कहाँ है। डेनिस तमन्ना की बात सुनकर गुस्से में बोला, तो तुमने ही अंशा को किडनैप किया है? तमन्ना हंसते हुए बोली, मैंने ऐसा कब कहा? तमन्ना का भाई दर्द में हंसते हुए बोला, विक्रांत बाबू अब गोली से कोई नहीं डरने वाला, अब तो तुम सीने में भी गोली मार दो तो भी हमारा मुंह नहीं खुलने वाला। विक्रांत जो किसी वक्त बहुत गुस्से में था, वो तमन्ना के भाई के फेस पर पंच मारकर गुस्से में बोला, तू मुझे अभी जानता नहीं है, ऐसी मौत दूंगा कि अगर जन्म लेने से कानपेगा। तमन्ना विक्रांत को गुस्से में देखकर आहें भरते हुए बोली, उफे गुस्सा, विक्रांत तुम तो वो नश हो जो हमेशा मुझे पर हावी रहता है।
विक्रांत तमन्ना और उसके भाई से दूर होकर गुस्से में बोला, लातों के भूत बातों से नहीं मनाते, अब तुमसे विक्रांत ओबरोय नहीं किंग दिल करेगा। विक्रांत टेनिस से तमन्ना के भाई को पीटने को बोलता है और एक फीमेल बॉडीगार्ड से तमन्ना को पीटने को बोलता है। डेनिस तमन्ना के भाई को बहुत बुरी तरह से पीटने लगता है। वही फीमेल बॉडीगार्ड भी तमन्ना को बुरी तरह ही पीट रही थी। फिर भी दोनों बहन भाई हंस रहे थे जैसे उनको कोई डर ही ना हो। वही महल में डॉक्टर की टीम आई हुई थी। वो सब सैंडी को एग्जामिन कर रहे थे। सैंडी को पावर हो गया था। सैंडी बेड पर लेटी थी। डॉक्टर वैदेही जी से बोला, महारानी सैंडी बेबी को इंजेक्शन देना पड़ेगा। सैंडी डर जाती है और रोने लगती है। आलू जो सैंडी को गोद में लेकर बैठी थी, वो सैंडी की पीठ सहलाते हुए बोली, छंडी तुम लोई लोई मत करो, इंजेक्शन अच्छी चीज है, मम्मा जब आई तो तुमको बीमार देखकर गुच्छा करेगी, अब इंजेक्शन लगावा लो। आलू सैंडी को प्यार से समझकर इंजेक्शन लगवाने के लिए मान लेती है।
डॉक्टर सैंडी को इंजेक्शन लगा देता। सैंडी मम्मा मम्मा करके रोने लगती है। आलू सैंडी को प्यार करते हुए बोली, मेरी छड़ी लोती हुई पदू लगती है, अब कलो नीनी कलो। वैदेही जी आलू को देखकर हल्का सा मुस्कुराती हैं। रघुवेंद्र जी जो वैदेही जी के साथ खड़े थे, वो वैदेही जी से बोले, महारानी हमें समझ नहीं आ रहा, हम क्या करें और कैसे अंशा को ढूंढें। नानी जो पीछे खड़ी थी वो मुंह बनाकर बोली, मैं तो कहती हूँ विक्रांत की दूसरी शादी कर दीजिए, मेरी नज़र में एक लड़की है, वो बच्चों का भी ध्यान रखेंगी।
रघुवेंद्र जी पीछे मुड़कर अपनी सास माँ से कोल्ड वॉइस में बोले, सास माँ मैं आपकी बेटी से बोर हो गया, मेरे लिए भी एक दूसरी लड़की ढूंढ दीजिए, हम दोनों बाप बेटा एक मंडप पर शादी कर लेंगे। सुमन जी रघुवेंद्र जी की बात सुनकर गुस्से में दांत भींच कर बोली, दामाद बाबू आपको एक दिन पता चल जाएगा।
मैं इस घर का भाल ही सोचती है। नानी गुस्से में वहां से चली जाती है। रघुवेंद्र जी वैदेही जी से बोले, महारानी इस वक्त बच्चों को माँ के प्यार की जरूरत है और अंशा के बाद बच्चे आपसे से ही अटैच हैं, आप सब कुछ छोड़कर बच्चों का ख्याल रखें। वैदेही जी हाँ में सिर हिलाती हैं। रघुवेंद्र जी बिल्लू को लेकर वहां से चले जाते हैं। वैदेही जी आलू और सैंडी लोरी गाकर सुला देती है। च 560 वो हारी आंखों वाली मेरा प्यार नहीं है।
प्लीज ज्यादा से ज्यादा बुक को शेयर करें, लाइक और कमेंट जरूर करें, बुक को रेटिंग भी जरूर दें।
तमन्ना और उसके भाई की हालत खराब हो जाते, पर वो अपना मुंह नहीं खेलने को तैयार थे। तभी विक्रांत का फोन रिंग करता है। विक्रांत अपना फोन रिसीव करता है। फोन की दूसरी तरफ से एक आदमी हंसते हुए बोला, साले साहब बीवी से बिछड़कर कैसा लग रहा है? विक्रांत गुस्से में दांत भींच कर बोला, धूर। फोन की दूसरी तरफ से धूर हंसते हुए बोला, साले साहब अपने सही पहचान, आपको क्या लगा था, बस आपका ही शाही खून गर्म है और हमारा खून पानी है। उस दिन मंदिर में मैंने प्यार से आपसे बात करके देख ली, पर उसका कोई फायदा नहीं हुआ।
विक्रांत ध्रुव की बात सुनकर कोल्ड वॉइस में बोला, मेरा कि तुम्हें बहुत जल्दी है, तभी तुमने विक्रांत ओबरॉय से पंग ले लिया। ध्रुव गुस्से में दांत भींच कर बोला, अबे हो विक्रांत ओबरॉय, अपनी अकड़ अपनी जेब में रख।
और अब चुपचाप मेरी बात सुन, अगर अपनी बीवी को जिंदा देखना चाहता है तो तुम्हें मेरी कुछ शर्तें माननी होगी। विक्रांत कोल्ड वॉइस में बोला, अबे कुत्ते के पीले विक्रांत ओबरॉय से उसके दुश्मन भी बड़ी तहजीब से बात करते हैं। तू काल का चूजा मुझे अकड़ कर देखा रहा है, तू जानता नहीं है वो हारी आंखों वाली मेरा प्यार नहीं है, बिल्कुल मेरा जुनून और मेरी सनक है, उसको पाने के लिए मैं लाशें बिछा सकता हूँ। तो अगर अपने खानदान को लाशें बनाते नहीं देखना चाहता तो पूरी इज्जत अंशा को महल लेकर आ।
ध्रुव विक्रांत का एरोगेंट एटीट्यूड देखकर गुस्से में बोला, अबे ओ मुझे डरने की कोशिश मत करना, मैं डरने वाला नहीं हूँ। विक्रांत डेविल स्माइल करते हुए बोला, तो फिर तेरे पैर क्यों कांप रहे हैं? ध्रुव जिसके पैर वाकई कांप रहा था।
ध्रुव खुद को रिलैक्स करके विक्रांत से बोला, तो फिर ठीक है, अपनी बीवी का मातम मानने के लिए तैयार हो जाओ, और हाँ मैं यही नहीं रोकने वाला, मैं एक एक करके पूरे ओबरॉय खानदान को मिटा दूंगा। विक्रांत ध्रुव की बात सुनकर कोल्ड वॉइस में बोला, तो इस शुक्रवार में कर देता हूँ, कल सुबह तेरे घर तेरी बीवी अंकिता और साले प्रशांत की लाश पहुंच जाएगी, और फिर मैं भी रोकने वाला नहीं हूँ। तो सोच ले, बीवी के पीछे जाकर पूरे खानदान की बाली चढ़नी है या फिर दूसरी शादी करके एक खुशहाल जिंदगी जानी है। दस मिनट देता हूँ, फैसला लेकर फोन करना।
विक्रांत फोन डिस्कनेक्ट कर देता है। डेनिस विक्रांत के पास आकर बोला, भाई तुमने ये क्या किया? अगर उस ध्रुव ने अंशा को नुकसान पहुंचा दिया तो?
विक्रांत अपने एक बॉडीगार्ड को इशारा करता है, वो तमन्ना और उसके भाई को केमिकल के टैंक में फेंक दे। डेनिस दोबारा अपनी बात दोहराता है। विक्रांत डेनिस के माथे पर पसीना देखकर कोल्ड वॉइस में बोला, डेनिस में किंग है और किंग कभी झुकता नहीं है, और वो कल आया विक्रांत ओबरॉय को झुकाएगा। अंशा उस ध्रुव के पास नहीं है। डेनिस विक्रांत की बात सुनकर हैरानी से पूछता है, भाई तुम्हें ऐसा क्यों लगता है? विक्रांत अपने आंखों पर सेड लगाकर कोल्ड वॉइस में बोला, वो हारी आंखों वाली चलता फिरता बॉम्ब है, उसको कैद करके रखना हर किसके बस में नहीं है। अगर अंशा ध्रुव की कैद में होती तो वो बचकर आ ही जाती। इस ध्रुव को जब पता चल होगा अंशा अपने दोस्तों के साथ गायब है, तो इसने ये प्लान बनाया।
दस मिनट बाद ध्रुव का फोन आता है और जो बात विक्रांत ने बोली थी वो सच थी। अंशा और उसके दोस्त ध्रुव के पास नहीं थे, वो तो मौके का फायदा उठाना चाहता था।
विक्रांत ध्रुव से कोल्ड वॉइस में बोला, अगर तुझे अंकिता चाहिए तो मैं तुझे अंकिता दूंगा, पर अगर अंकिता ने फ्यूचर में फिर से मेरे परिवार के साथ कुछ भी करने की सोची तो तेरे पूरे खानदान को उदयपुर के चौराहे पर फांसी दे दूंगा। तू अभी मुझे जानता नहीं है। विक्रांत ओबरॉय किस बल का नाम है। मेरी बीवी बच्चे मेरी कमजोरी नहीं ताकत है। ध्रुव विक्रांत की बात सुनकर घबरा जाता है और वो फोन रख देता है। विक्रांत और डेनिस महल के लिए निकल जाते हैं।
विक्रांत जब महल पहुंचता है तो वो आलू को सैंडी को गोद में लेकर लिविंग हॉल में घूमते देखता है। विक्रांत आलू और सैंडी को देखकर हल्का सा मुस्कुराता है। आलू विक्रांत को देखकर खुश हो जाती है और डैडी बोलते हुए विक्रांत के पास आती है।
सैंडी की आंखों में भी चमका आ जाती है और वो आलू की गोद से उतरकर विक्रांत के कंधे पर जाकर बैठ जाती है और अपने डैडी के गाल पर किस करके म्याऊं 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 करने लगती है। विक्रांत सैंडी को गोद में लेकर प्यार से बोला, मेरी प्रिंसेस कैसी है? सैंडी म्याऊं म्याऊं करने लगती है। आलू विक्रांत के पैर से लिपट कर मासूम सा चेहरा बनाकर बोली, डैडी छेंडी को पावर हो गया है, ईच को मम्मा की बहुत याद आ रही है। विक्रांत सैंडी के माथे पर किस करके प्यार से बोला, प्रिंसेस मम्मा जल्दी मिल जाएगी। विक्रांत आलू के सिर पर हाथ फेर कर बोला, तुमने खाना खाया? आलू हाँ सिर हिलाती है।
पेप्सी और मैंगो भी आकर विक्रांत के पैरों पर किस करने लगते हैं। वही अर्पिता की गोद में मौजूद वंश अपने बहन भाइयों को घूर रहा था। वंश अपने मन में बोला, ये चल क्या रहा है? मेरी क्यूट मम्मा कहाँ है? और ये डैडी भी मुझे प्यार करने की जगह इन्हें प्यार कर रहे हैं। अरे डैडी, प्यार की जरूरत है।
ये चारों तो बड़े हो चुके हैं। विक्रांत आलू, सैंडी, पेप्सी और मैंगो को प्यार करने के बाद अर्पिता से वंश को लेकर अपने रूम में चला जाता है। वहीं दूसरी तरफ कार्मिक अपनी टीम के साथ वेद प्रताप जी के आश्रम आया हुआ था। कार्मिक वेद प्रताप जी से बोला, गुरुजी अब तो आप ही अंशा को ढूंढ सकते हैं, एक आप ही हैं जिसके पास सबसे ज्यादा शक्तियां हैं। वेद प्रताप जी गहरी सांस लेकर बोले, बहुरानी कहाँ है ये मुझे मालूम है।